क्या अर्चना गौतम को एक बार फिर से बिग बॉस ने सीधे सीधे घर से बेकर कर दिया है जी हैं आपको बता दें कि बिग बॉस अब एक ऐसी खबर सामने आ रही है जिसे सुनने के बाद आपके होश होड़ जाएंगे क्यूंकि बिग बॉस ने अब तक का एक और सबसे हो चुकी है कि बिग बॉस ने अर्चना गौतम का नाम लेकर ऐसा कह दिया है कि अर्चना अभी इसी वक्त घर से बेगर हो जाओ ऐसे में आखिर अर्चना ने ऐसा क्या कर दिया कि बिग बॉस ने उसे सबसे बड़ा फैसला सुना कर सबसे बड़ा दंड दे दिया और बॉस के घर के अंदर चाय वाला इंसिडेंट हुआ जिसमें अर्चना गौतम ने गरम पानी गिचन एरिया में उड़ा दिया और वो गरम पानी सुंबुल टोकिर खान पर भी गीरा प्रियंका चोदरी पर गीरा ऐसे में आपको बता दें कि घर के सबी सदस्य जलते जलते आती हैं उन्होंने बिग बॉस के घर के अंदर एक बार ये भी साफ साफ कह दिया था कि मैं बिग बॉस की ट्रॉफी लेने के लिए किसी भी हद तक जा सकती हूँ ऐसे मैं आपको बता दें कि अब अर्चना गौतम उसी हद तक चली गई हैं और अर्चना गौतम ने सारी की सारी हदें पार कर डाली हैं अर्चना गौतम ने जिस तरह से घर के अंदर पानी उडाया बिग बॉस ने सीधा-सीधा अर्चना गौतम को एक बहुत बड़ा पंड दे दिया है खबरों की माने तो जैसे ही ये लड़ाई हुई उसके बाद बिग बॉस ने अर्चना गौतम को कनफेशन रूम में बलाया और कुछ ऐसा कह दिया कि अर्चना गौतम एक बार फिर से रोती हुई नजर आ रही है जी हाँ जिस तरह से बिग बॉस ने पिछली बार जब अर्च जोर जोर से रो रही है लगता तो ऐसा ही है कि एक बार फिर से बिग बॉस ने वही कदम उठा लिया है एक बार फिर से बिग बॉस ने वही फैसला दोरा दिया है और अर्चना गौतम को कहीं बिग बॉस ने एक बार फिर से घर से बेगर तो नहीं कर दिया जिस तरह से अर् अर्चना गौतम के खिलाफ ले लिया है आपको क्या लगता है और आप क्या चाहते हैं कि क्या अर्चना को एक बार फिर से घर से बेगर कर देना चाहिए या फिर नहीं हमें कमेंट करें और बिग बॉस से जुड़ी हरेक लेटेस न्यूज के लिए हमारे चैनल को जुरू सब सब्सक्राइब करें